अस्सलाम उलेकूम, यूनिट 13, दे नवाब अफ सलीमाबाद, पार्ट टू, बुक थ्री, नियू आक्सवेड मौज़न इंग्लिश, आज हम इस यूनिट के वर्स मीनिंग्स और क्वेस्टन आंसर्स सॉल्फ करेंगे, लेकिन इससे पहले आप रीडिंग विद उर्दू ट् सॉल्फ कर सकेंगे और समझ सकेंगे, इंपॉर्टन्ट वर्स मीनिंग्स नोट करें, ओवर्जॉइल्ट, वेरी प्लीज्ट, नहायद खुश, कुमांडर, आफिसर इन कुमांड अफ द आर्मी, लीडर, फॉजी अफसर, अमीर या सिपासलार, प्रेजंट, गिफ्ट, वेल्वेबल, कॉस्टली, आर्टिकल्स, प्रिश्यूस, बेश कीमत, कॉस्ट, बी, प्राइज, एड, लाकत, कीमत, रखना, मिजरेबल, अनहाप्पी, सैट, सौरॉफुल, आफद्जदा, दुखी, लेकिन स्टोरी में मिजरेबल अनियन्स यूज हुआ है, तो उसका होगा, बिकार से, जो प्यास थे, उनके लिए ये लफ्स यूज हुआ है, बिकार, प्यास, क्वेल्री, ग्रूप अफ सोल्जर्स, होर्स, सोल्जर्स, टूपर्स, रिसाला, घुरसवार, फौज, सर्विस, दे एक्शन ऑफ हेल्पिंग, और दूइंग वर्क फर सम्वन, ख पंट्री और स्टेट, रूले रूले बाद्शाहि, बाद्शाहत, राज, मुमलेकत या सल्तिनत, मनी लेंडर, अ परसन वो लेंड्स मनी विच पाइद बैक अधा है रै रेट अफ इंटर्स, फिनेंसियर, सहुकार या महाजन, सूथ पर उदार देने वाला शक्स, साइर, a respectful form of addressing a king, सहब या आलिजा अब हम इस question का answer लिखेंगे, जो reading के दुरान आया है What kind of a man was the moneylender? Moneylender यानि साहुकार किस किसम का आदमी था? इसका answer note करें The moneylender was a clever, cheater, greedy and jealous man He was jealous of the gold coins that Nawab gave to the old woman यहाँ आप cheater के जगह dishonest भी लिख सकते हैं Exercise A, Comprehension अब हम इन तमाँ questions के answers लिखेंगे How did the Nawab meet the farmer's three sons? Nawab की कसान के तीनों बेटों से कैसे मुलकात हुई? Answer note करें He asked the commander of the cavalry to bring them before him Question B है Who felt proud at serving the Nawab? किसको फखर था Nawab की खिद्मत करने पर? The sons of the farmer were proud at serving the Nawab यहाँ आप farmer के बेटों के नाम भी लिख सकते हैं Salim, Hamid and Arfan were proud at serving the Nawab इस तरह भी लिख सकते हैं Question C है What did the farmer's wife give to Nawab? Why? Farmer की बीवी ने Nawab को क्या दिया और क्यूं? The farmer's wife gave a basket full of onions to the Nawab She wanted to thank him for sending her sons back Question D है What did the old lady received as a present? Boodi औरत ने तुफे के तौर पर क्या वसूल पाया? The old lady received a box full of gold coins as a present यहाँ आप यह भी लिख सकते हैं The old lady received a box full of hundred mohars of gold as a present Question E है Did the moneylender get a valuable present? No, he got a box full of onions These questions are more difficult अब हम इनका अंसर लिखेंगे Why do you think the Nawab sent the boys home? आपके ख्याल में नवाब ने लड़कों को घर क्यूं भेज़ा था? Answer note करें The Nawab wanted the boys to live with their parents and help them in their old age नवाब चाहता था के लड़के अपने माबाब के साथ रहें और उनकी old age उनके बढ़ापे में उनकी मदद करें Question G है What kind of a man was the Nawab? Nawab किस किसम का आदमी था? A great man and a good ruler He was also kind and very wise Question No. 2 हम exercises वाली वीडियो में solve करेंगे पहले हम question No. 3 को solve करते हैं Question No. 3 है Answer the questions about these lines taken from the story ये lines story में से ली गई हैं इन से related जो questions हैं उनकी answers देने हैं इसका तरजमा है एक ताजर आली जा हां एक ताजर मैं आपके लिए एक तोफ़ा लाया हूं Question है Who speaks these words? ये words किसने कहे थे? The moneylender B है To whom are the words spoken? किसे कहे गए थे? तो ये words कहे गए थे नवाब को To the नवाब Question C है Why does the speaker repeat the word businessman? जो businessman word है उसे वो पार पर क्यों repeat कर रहा था? Answer No. 3 है He repeats the word to emphasize that he is a businessman Being a businessman is respectable While being a moneylender is not so respectable as a profession Moneylender, सहुकार, businessman, ताजर के लफ़ पर इसलिए ज्यादा जोर दे रहा था क्योंकि वो ये बावर कराना चाहता था कि वो एक ताजर है इसलिए कि ताजर का जो पेशा है वो बनिस्पत सहुकार के पेशे से ज्यादा काबले एक्तराम समझा जाता है अब हम question D को solve करेंगे What gift has he brought and why? वो उसके लिए क्या तोफ़ लाया था और क्यों? He has brought a fine horse He expects to receive an even more valuable gift in return for the horse वो नवाब के लिए एक बहुत उंदा घोड़ा लाया था क्योंकि वो तुक्का का रहा था कि इस घोड़े के बदले उसे बहुत कीमती इनाम मिलेगा तोफ़ा मिलेगा अब हम challenge question को solve करते हैं Why did the moneylender give the nawaab a horse? The moneylender was expecting a more valuable gift in return for his gift He thought if the farmer's wife got a box full of gold coins for some onions He would get much more for a fine horse Moneylender ने nawaab को घोड़ा क्यों दिया था? क्योंकि वो नवाब से बदले में बहुत ही कीमती तुफा मिलने की तुक्का कर रहा था उसके ख्याल में अगर किसान की वीवी जन्त प्याजों के इवस सोने के सिक्कों से भरा हुआ संदूग पा सकती है तो उसे उम्दा घोड़े के बदले बूरी औरत से भी कहीं ज्यादा कीमती तुफा मिल सकता है तो ये थे एक बहुत ही इंट्रेस्टिंग स्टोरी के क्वेस्टिंज के आंसर्स इस चैप्टर की जितनी भी एक्सेसाइजिस हैं जो ग्रामर टाइप की एक्सेसाइजिस हैं उन्हें हम नेक्स्ट वीडियो में सॉल्फ करेंगे और आपने मेरा चैनल काइनली सब्सक्राइब करना नहीं भूलना प्लीज लाइक भी किया करें और ज्याता से ज्याता शेयर भी किया करें तेंक्यू अलाफिस